Capital smart city overseas east sector J, इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है एज़ ऑफ अक्टूबर 2023। इस वीडियो में actual site footage plus Google Earth location की मदद से मैं तमाम चीज़ें आपको डिटेल से एक्सप्लेन कर दूंगा कि कौन सा पार्ट कितना डेवलप हुआ है। तो हम स्क्रीन पे कैपिटल स्मार्ट सिटी का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो है वो ओवरसीज़ ईस्ट ये डिस्ट्रिक्ट जो बनता है, और इसके स्पेसिफिकली हम ब्लॉक की बात करें तो ये सेक्टर जे जो ब्लॉक है जिसमें कनाल और दो कनाल के प्लॉट्स हैं। मैं ज़रा मैप को मज़ीद क्लियर कर दूँ ताकि मेंबर को मज़ीद अंडरस्टैंडिंग मिल सके। अच्छा, ये जो मैप इसमें कैपिटल स्मार्ट सिटी का ब्लॉक जे है, इसमें सिर्फ ये जो ये रोड है पचास फीट का, इस पर प्लॉट बारह प्लॉट है दो कनाल के, बाकी इसमें जितने प्लॉट्स बनते हैं वो कनाल के बनते हैं। अगर चार साइड्स की बात करें, नॉर्थ साइड पे इसके वन कैपिटल रेजिडेंस अपार्टमेंट है, ईस्ट साइड पे इसके लीनियर पार्क है, फिर ब्लॉक बी है। अगर हम बात करें वेस्ट साइड पे तो छः मरला और आठ मरला कमर्शियल्स हैं, और अगर हम बात करें साउथ साइड पे तो यहाँ दोबारा लीनियर पार्क और यहाँ पे के ब्लॉक की सेक्टर मार्केट है। अगर हम बात करें जे ब्लॉक से एक्सेस की, तो ओवरऑल जे ब्लॉक के अगर देखें हम कि इसमें कितना एरिया डेवलप्ड है और कितना नॉन डेवलप्ड है, तो सिर्फ ये जो मेन रोड वाले प्लॉट हैं, plot number one to plot number six बल्कि सेवन, ये जो प्लॉट बनते हैं, ये जो सात प्लॉट बनते हैं ये भी डेवलप नहीं है, बाकी तमाम के तमाम प्लॉट डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं जे ब्लॉक के अंदर। मैंने साइज़ की पहले बात की थी, इसमें सिर्फ पचास बाई नब्बे और इसके अलावा मेन रोड पे पचहत्तर बाई एक सौ बीस, यानी एक कनाल दो कनाल के प्लॉट्स हैं। नियर बाय अमेनिटीज़ की बात करें, ये लीनियर पार्क हो गया, ये मस्जिद का प्लॉट है, ये स्कूल का प्लॉट है, ये भी लीनियर पार्क है। उसके अलावा हम यहाँ से जाएँ तो ये मस्जिद बनी हुई है। बाकी क्लास थ्री मार्केट के लिए ये, ये जो प्लॉट है क्लास थ्री मार्केट का, यहाँ पे ज़ाहिर सी बात है चार मरला के कमर्शियल बनने हैं जो क्लास थ्री मार्केट के प्लॉट्स हैं, और इसके साथ साथ यहाँ पे जो है वो इस वक्त कमर्शियल की एक्सेस अवेलेबल है। तो location wise point of view से बहुत ज़्यादा अच्छा ब्लॉक बनता है जे ब्लॉक, क्योंकि इसकी इंटरचेंज से एक्सेस जो है ना वो बड़ी ईजी है। फॉर एग्जांपल ये ब्लॉक जे ब्लॉक की प्रीमिसेस हैं। अगर मैं मास्टर प्लान को उस पर इंटरचेंज एक्सेस की बात करूँ तो ये आपका one eighty feet wide road है, इसमें कुछ पार्ट अभी बन गया और कुछ पार्ट का बनना भी बाकी है। तो यहाँ से इंटरचेंज का जो एग्जैक्ट डिस्टेंस है प्रिसाइसली वो 3.28 किलोमीटर का डिस्टेंस है, यानी कि आप 3.28 किलोमीटर के बाद इंटरचेंज पर डायरेक्ट एक्सेस ले सकते हैं। सिर्फ एक सर्टन पार्ट ये वाला बीच में रहता है जिसका अभी तक सोसाइटी की तरफ से लैंड प्रोक्योरमेंट नहीं हुई, बाकी तमाम एरिया जो है वो ऑलरेडी क्लियर्ड है और वहाँ पे रोड नेटवर्क जो है वो भी बन चुका है। इन जनरल अगर हम Overseas East Sector J की बात करें तो तकरीबन 95% एरिया ऐसा है जो डेवलप्ड है और पोजेशनेबल है। 5% एरिया ऐसा है कि जिसमें अभी थोड़ी सी लिटिगेशन बाकी है और वहाँ डेवलपमेंट होना बाकी है। अगर हम बात करें इन जनरल तो यहाँ पे आपको दो साइड पे लीनियर पार्क मिलता है सेक्टर जे के, और दो साइड पे, एक साइड पे इसके वन कैपिटल रेजिडेंस अपार्टमेंट्स हैं और सामने वाली साइड पे 156 फीट वाइड मेन बुलेवर्ड है। अगर हम बात करें इसमें साइज़ ऑफ प्लॉट की, किस साइज़ के प्लॉट यहाँ पे अवेलेबल हैं, तो यहाँ पे आपको एक कनाल और दो कनाल के प्लॉट्स मिल जाते हैं। एक कनाल का प्लॉट का साइज़ यहाँ पे पचास बाई नब्बे स्क्वायर यार्ड में बात करें तो पाँच सौ गज़, अगर हम मरलों में बात करें तो बीस मरला। दो कनाल के प्लॉट की बात करें तो पचहत्तर बाई एक सौ बीस यानी seventy five into one twenty square yard में बात करें वन थाउजेंड स्क्वायर यार्ड, और मरलों में बात करें तो चालीस मरला। एक स्ट्रीट ऐसी है जो रिजर्व्ड है फॉर दो कनाल प्लॉट्स, बाकी तमाम के तमाम प्लॉट्स इसमें एक कनाल के हैं।
जे ब्लॉक के बिल्कुल सामने आपको जो लीनियर पार्क है, जो इस वक्त मुकम्मल ऑपरेशनल है, मुकम्मल रेडी हो चुका है, आपको नज़र आ रहा है। फ़ायदा ये है कि जे ब्लॉक में घर बनाने का कि जे ब्लॉक की बहुत लिमिटेड सी स्ट्रीट है, चार स्ट्रीट्स हैं, दो लेन्स हैं। इस जगह पे जब घर होगा आपको बना होगा तो आपके वॉकिंग डिस्टेंस पे आपको जे ब्लॉक के बिल्कुल सामने आपको स्कूल मिल जाता है, आपके बिल्कुल चंद स्ट्रीट्स के फासले पे आपको मस्जिद मिल जाती है और वैसे भी ब्लॉक के दो साइड से पार्क है, एक पार्क सोसाइटी के ब्लॉक के अंदर है। तो ओवरऑल जे ब्लॉक इस लिहाज से लोकेशन वाइज अच्छा है। एक तो नंबर ऑफ़ प्लॉट्स कम है, दूसरा कि जो प्लॉट साइजेस हैं यहाँ पे वो बड़े साइज़ के प्लॉट्स हैं यहाँ पे, यानी कि आपको जो घर नज़र आएंगे वो काफ़ी अच्छी एलिवेशन के साथ एक ही तर्ज पे नज़र आएंगे। तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है जे ब्लॉक का। इन जनरल हम जे ब्लॉक की लोकेशन की बात करें तो लोकेशन भी बहुत अच्छी है, क्योंकि इंटरचेंज से ओवरसीज़ ईस्ट का जो सबसे नज़दीकी ब्लॉक है that is overseas east sector K, जो इसके बिल्कुल साथ एडजस्टेंट है। तो सेक्टर के और सेक्टर जे की लोकेशन इंटरचेंज के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा क्लोज है, यानी कि आपको इंटरचेंज से काफ़ी ईजी एक्सेस मिलती है। सेकंड पॉइंट इज़ कि इसके एक ब्लॉक बाद, यानी एक सेक्टर बाद आप सेक्टर के को क्रॉस करें तो बैक साइड पे गोल्फ कोर्स है। तो अम्यूनिटीज़ वाइज देखा जाए, हमने एक्सप्लेन किया कि सेक्टर जे की अम्यूनिटीज़ में दो साइड पे आपकी मेन बुलेवर्ड है, एक साइड पे मेन बुलेवर्ड है, दो साइड पे लीनियर पार्क हैं और तीसरी साइड पे आगे हाई राइज अपार्टमेंट्स आते हैं। तो हाई राइज अपार्टमेंट के साथ एक मरकज़ भी है, तो मरकज़ तक एक्सेस होगी, लीनियर पार्क तक एक्सेस होगी, उसके अलावा मेन रोड तक एक्सेस होगी। तीनों पॉइंट से जे ब्लॉक की लोकेशन काफ़ी प्राइम बनती है। बाकी जे ब्लॉक के अंदर इस वक्त जो है वो हंड्रेड परसेंट जो है पोजेशन अवेलेबल है, सिवाय चंद प्लॉट्स के जो मेन रोड के साथ आते हैं, लेकिन कुछ लिटिगेशन है उसमें, वो लेटेस्ट स्टेज पर क्लियर हो जाएगी। बाकी जितने प्लॉट्स बचते हैं उनमें नाइन्टी फाइव परसेंट कह लेंगे, नाइन्टी फाइव परसेंट प्लॉट ऐसे हैं जिसका आप सुबह चाहें तो पोजेशन ले सकते हैं। तो ये जे ब्लॉक एक पॉजिटिव बात है कि यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ आपको बिल्कुल रेडी मिलती हैं। एक और सवाल जो मेंबर की तरफ से पूछा जा रहा था वो सवाल ये था कि कैपिटल स्मार्ट एक्सटेंशन को भी आरडीए के ऑपरेशन में गिराने की बात की गई है, तो कैपिटल स्मार्ट एक्सटेंशन का क्या इशू है? बेसिकली कैपिटल स्मार्ट किसी भी साइट पे, कैपिटल स्मार्ट के छः ब्लॉक्स हैं, आप ओवरसीज़ ईस्ट देख लें, ओवरसीज़ सेंट्रल देख लें, overseas prime वन देख लें, executive block देख लें, ओवरसीज़ सेंट्रल हार्मी पार्क देख लें, या overseas east harmony park block देख लें, या बाकी जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, लमाई डिस्ट्रिक्ट हो गया, उसके बाद सिलिकॉन विलेज है, उसके अलावा आपका डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स हैं, किसी डिस्ट्रिक्ट में आरडीए कोई ऑपरेशन के नामो निशान नज़र नहीं आता। हाँ, chakri road के ऊपर कैपिटल स्मार्ट की एक ब्रांडिंग के लिए एक बड़ी कह लेंगे बिल बोर्ड लगा हुआ था, उस बिल बोर्ड के ऊपर जो स्किन लगी हुई थी, यानी बिल बोर्ड के ऊपर जो ब्रांडिंग हुई थी, उसकी एक तस्वीर चल रही है सोशल मीडिया पे कि जिसको फाड़ा जा रहा है। अदरवाइज़ इसके अलावा कैपिटल स्मार्ट की साइट पर किसी किस्म का एक्शन नहीं हुआ। मैं अक्सर बात करता हूँ कि कैपिटल स्मार्ट सिटी का जो प्रोजेक्ट है ये हंड्रेड परसेंट सेफ है, वो इसलिए कैपिटल स्मार्ट सिटी के प्रोजेक्ट के जो ओनर हैं जाहिद साहब, इन्होंने पास्ट में पाकिस्तान के सिविल साइड पे देखें तो बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो हैं डिलीवर करके दिए हैं in the past seventy five years. तो उस साइड पे सिविल गवर्नमेंट जो भी बनती है, वो पी टी आई हो, पी एम एल एन हो या पी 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 हो, किसी भी गवर्नमेंट, किसी की भी गवर्नमेंट बनती है तो जाहिद साहब is always in the good books, तो इनके प्रोजेक्ट पे किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं होगा। सेकंड इज़ एस्टेब्लिशमेंट की अगर बात करें जो मुल्क के सबसे पावरफुल हल्का है, उसमें देखें तो तमाम डी एच एस के प्रोजेक्ट इस कंपनी ने डिलीवर किए हैं एच आर एल ने, तो इसलिए किसी मेंबर को इस बात पर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि स्मार्ट सिटी के नाम पर कोई ऐसी बात आएगी।